जस्मानक फैन्स एंड राजतारन फाइट स्टॉप प्लीज मैं ऐसा क्यूं बोर रहा हूं इसके बारे में बात करूंगा मैं सो लेट्स पर वडियो चैनल सुस्क्राइब थैंक यू सो जैसे कि आपको पता है कि जस्मानक को इस बंदे ने स्वारी बोल दिया एंड उसके फैन पेच को भी स्वारी बोल दिया कि मैं अपने वर्ड से वापस लेता हूं एंड ऐसे मैं जो जस्मान के फैन्स है वह अभी भी बहुत ही एंग्री है कि वह इस बंदे ने जस्मानको ऐसा क्यों बोला क्यों बोला ऐसा करके उस boy ने तो बोल दिया या स्वारी मैंने जस्मान का जो भी बोला है उसको word को मैं वापस ले रहा हूँ बट आप तो समधार हो ना उसको आप mention story पे क्यों कर रहे हो आप उसको reply नहीं दे रहे है bro उसको आप fame कर रहे हो मलब कि आप उसको famous कर रहे हो अगर आपने उसको story पे ल लोग ऐसे mention कर रहें तो उसको मज़ा ही आएगा not ऐसा वो डर रहा होगा कि मुझे इतने सारे लोगों ने report किया so आप ऐसा कुछ ना करें और उसको fame ही मिर रहा है और कुछ नहीं मिर रहा है और उस लड़के को मैं तक नहीं जानता था ना कि आप जानते थे बट उसके Instagram ए होंगे मैं को पता है और इसी को कहते है fame और आप उसे reply नहीं दे रहे है आप उसे fame दे रहे हो famous कर रहे है वैसे भी यह चोटा मोटा लड़का जस्मानक का क्या ही कर लेगा जिसके वज़े से तुमीश को famous कर रहे हो इसको reply कर रहे है उपने story पर अगर जस्मानक का किसी बड बंदे ने बोल दिया तो आप ऐसे कैसे बोल सकते हो वाज़े इस बंदे को कौन ही जानता है भाई मतलब कि यह फेम लेने आया तो आप इसको और ज्यादा ज्यादा रिप्लाई ना करो इसका क्या है भाई यह तो छोटा मोटा कुछ होगा ना है एंड जस्मानक इतने बड़ वाला तो कि आप हर रोज हर किसी को कमेंट में या फिर स्ट्योरी पे उनको बोलते रहोगे कि अपने अकौत मेरा ऐसा ऐसा कुछ नहीं होता ब्रो ऐसे चोटे मोटे लोग जो होते हैं वो बड़े स्टार को बदनाम करने या फिर फेम पाने के लिए करते हैं सो इसको इग् करना बंद कर दो और रिपोर्ट रिपोर्ट तो मैंने भी किया है तो उससे क्या होगा जाते ज्यादा इसका होगा वो परमेंटली डिलीट हो जागा बस बाकी मेरा एक ही ओपीनियन है और कहना है कि आप इस रिप्लाई कांट्रवर्सी को छोड़ो यार ऐसे चोटी मोटी क करके क्या फायदा आपका इसमें क्या कहना मुझे कमेंड करके जरुबता है माकी मेरा बस इतना ही बोलना था कि आप इस जो फाइट है उसे बंद कर दो ऐसा बोल के क्या मिलेगा ब्रो तो छोड़ो यार ऐसे छोटे मोटी कंट्रवर्सी से क्या लेन देना